Hello everyone, welcome to animalsthepuresouls. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि कैसे आप अपने डॉग या पपी को ईजिली ग्रूम कर सकते हैं। तो जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि लियो पहले रेजिस्ट कर रहा था, वो आ नहीं रहा था करने के लिए ग्रूमिंग, तो मैं उसे वहाँ से खींच के लेके आया। इतना आलसी है कि ये हिल भी नहीं रहा। तो आके मैंने इसे स्प्रे किया। ये स्प्रे इनके लिए इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि इससे इनमें से स्मेल नहीं आती है और ये शाइनी रहता है इनका कोट। इसे तीन मिनट तक मसाज करें ताकि उसकी पूरी रूट्स में ये स्प्रे अच्छे से फैल जाए और अपना काम अच्छे से कर सके। देखो ये कितना तेज़ है, मैं जैसे हल्का सा दूर गया एक सेकंड के लिए तो मेरे को देखते ही तुरंत अपना भाग गया, क्योंकि इसे बचना था, इसे ग्रूमिंग अपनी नहीं करानी, इसे ऐसे ही गंदा बन के रहना है। जाएगा। तो ये मौके ढूंढ रहा था कि ये बच के भाग जाए, पर इसे जब लगा कि मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा और पूरी ग्रूमिंग इसी करके ही रहूँगा, तो ये लेट गया और इसने पूरा अपना सरेंडर कर दिया कि भाई तू कर ले जो करना है, पूरी ग्रूमिंग कर ले, पर मुझे जाने दियो फिर बाद में। तो ये इसने पूरा ऐसे सरेंडर कर दिया और ऐसे लेट गया और इतना प्यारा लग रहा है ऐसे लेटा हुआ। लियो के पॉज में भी, पॉज के अंदर भी पंजे पूरे खोल के इसके पाउडर डाल रहा हूँ, क्योंकि जो टिक्स होती हैं उनकी फेवरेट जगह होती है कि वो पंजों के बीच में या फिर कान, गले के आसपास या फिर कान के पास छुपती हैं।
इसका काम है कि जिससे कि इनमें टिक्स या फिर इन्हें खुजली ना हो, तो ये इन्हें इससे प्रोटेक्ट करता है।
तो कान में तो ये पाउडर नहीं डाल सकते, तो गले के आसपास मैं ये पाउडर डालता हूँ और सारे पॉज में मैंने इसके ये पाउडर डाला है ताकि टिक्स वहाँ पे आ नहीं सके और इसको खारिश ना हो बिल्कुल भी। पहले अपने पपी की नॉर्मल कंघी करनी है उसके ब्रश से और उसके बाद आपको वो स्प्रे करना है, नहीं तो अगर आप पहले कर दोगे तो उसके बाल उलझने लगेंगे उसमें थोड़े और अच्छे से नहीं हो पाएगा। तो अगर आप पहले कंघी करोगे तो उसका सारा डर्ट अच्छे से निकल जाएगा पहले ही, और उसके बाद आप पाउडर करोगे लिक्विड के बाद तो वो उसमें स्प्रे के बाद वो अच्छे से चिपक जाएगा बॉडी पे। और उसके बाद आपको फाइनल टच के लिए बस एक बार लास्ट में फिर से कंघी कर देनी है। और कंघी जैसे आप देख सकते हो लियो अब पूरा शांत होकर पूरा बैठ चुका है और मज़े से उसे मज़ा आ रहा है। तो आपको ऐसे ही करना है और लास्ट में आपको ये चीज़ रोज़ करनी है। ग्रूमिंग आप रोज़ करोगे तो आपको उससे ये फ़ायदा है कि आपके पपी के जितने भी बाल होंगे वो पूरे घर में नहीं फैलेंगे और एक ही बार में आ जाएंगे सारे।
हाथ में। और कोई भी घर में स्मेल वगैरह कुछ नहीं होगी, जैसे आप देख सकते हैं लियो के इतने से बाल आए हैं और ये भी इसलिए आए हैं अभी क्योंकि इसका अभी शेडिंग सीज़न आने वाला है और इसका मतलब पपी कोट अब धीरे धीरे चेंज होगा और एडल्ट कोट आएगा और इसीलिए इसका ये इतने बाल आए हैं। और मैं इसका रोज़ रेगुलर ग्रूमिंग करता हूँ, इसीलिए इसके ज़्यादा बाल नहीं आए, नहीं तो germanshepherd के जितना आपने थंबनेल में देखा उतने ही बाल शेड होते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो then make sure to like share and subscribe. मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
ट्रिक है एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक।